indianyoutuberanshu में आप सभी का स्वागत है और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि जो वनस्थली में लड़कियाँ जो एडमिशन ले रही हैं उनको फॉर्म फिल कैसे करना है उसके बारे में मैं आपको बता दूँ, या फिर आप खुद भी फॉर्म फिल कर सकते हो, वो आपको कहाँ से मिलेगा इसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले अपना गूगल क्रोम खोलेंगी आप और आपको वहाँ पे वनस्थली एडमिशन 2021 करके पहले ही ऊपर करेंगे, ऊपर वाला ही क्लिक कर लीजिएगा, आ जाएगा। उसके बाद में इस तरीके का पेज ओपन होके आएगा। उसको क्या करना है, आपको स्क्रॉल करना है। Then यहाँ पे आप साइड में देख सकते हैं, राइट हैंड साइड पर यहाँ पे लिखा हुआ है थर्ड नंबर पर एप्लीकेशन फॉर्म, काफ़ी बड़ा बड़ा और कॉलम बना हुआ है जिसमें लिखा है अप्लाई now. इस पर आप क्लिक करेंगे ना तो आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे। यदि आप स्कूल वाली गर्ल्स हैं, स्कूल में आपको यदि एडमिशन लेना है तो आप स्कूल एजुकेशन पे क्लिक करेंगी। नेक्स्ट, यदि आप हायर एजुकेशन करना चाहती हैं, it means कि आप ग्रेजुएशन ट्वेल्थ आफ्टर ट्वेल्थ में आफ्टर ट्वेल्थ में आई। इसके बाद में आप यदि ट्वेल्थ के बाद में एडमिशन लेना चाहती हैं, जैसे ग्रेजुएशन में कोई भी कोर्स करना चाहती हैं, B A, B S C, B com etcetera जो भी करना चाहती हैं, तो आप उस पर हायर एजुकेशन पे क्लिक करें। सबसे पहले जो मैं फॉर्म बताने वाली हूँ आपको, मैं हायर एजुकेशन का बताने वाली हूँ। It means कि आप यूनिवर्सिटी वाली गर्ल्स हैं और उनके बारे में यहाँ पे बता दूँ मैं। सबसे पहले आपको इस तरीके से मिलेगा पूरा पेज, इसको आप जूम भी कर सकते हो। आप हो सक अगर आपको फॉर्म ही फिल करना है ना तो कोशिश करें आप कि इसको लैपटॉप पे खोलें, क्योंकि आराम से, और क्योंकि आपको फ़ोटो भी अपलोड करनी होगी, बहुत सारी चीज़ें फॉलो करनी होंगी, तो आपको लैपटॉप की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे देख सकते हैं आप, यहाँ पे लिखा है banasthali vidyapith admission application form 2021 to 2022, higher education only for women. Last date यहाँ पे दिखाई गई है एप्लीकेशन की, संडे 25 जुलाई 2021, जो अभी आपके पास टाइम है 15 दिन का, तो 15 दिन में आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर दें। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले है एप्लीकेशन कैटेगरी। ओके, सबसे पहले आप यहाँ पे देखें एप्लीकेशन कैटेगरी कि आपकी किस, आप किस कैटेगरी से हैं, जनरल हैं या जो भी हैं, आप उस पर क्लिक कर दें। नेक्स्ट आप देख सकती हैं आप किस कोर्स के लिए अप्लाइड कर रही हैं, वो कोर्स यहाँ पे आपको आसानी से मिल जाएगा। तो जो बहुत सारे यहाँ पे कोर्सेज़ हैं आप देख सकती हैं, जैसे कोर्सेज़ के नाम एक बार हम लोग रीड कर लेते हैं। BA bachelor of design, BA journalism and mass communication, BA LLB. इस तरीके से यहाँ पर आप ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट सारे देख सकते हैं।
बीएड है, बीएससी के यहाँ पर आप सब्जेक्ट देख लीजिए, बहुत सारी टाइप्स की यहाँ पे बीएससी भी हैं। बीटेक, एलएलएम, एमए आप देख सकते हैं, एमए यहाँ पर डिफरेंट सब्जेक्ट से अवेलेबल है। आप जिस विषय से करना चाहती हैं कर सकती हैं। उसके बाद में एमबीए देखिए आप, एमसीए देखिए, M com, M design, M Ed, M pharma, M Phil आप देख सकते हैं बहुत सारे सब्जेक्ट से अवेलेबल है। उसके बाद एमएससी पे आते हैं तो एमएससी भी यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट से अवेलेबल है, क्योंकि कुछ गर्ल्स थीं जो एमएससी के बारे में जानना चाहती थी, किसी को एमएससी केमिस्ट्री करनी थी, तो ये सारे के सारे सब्जेक्ट एमएससी के हैं, आप आसानी से देखिए। एमटेक देख लीजिए, एमटेक भी यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों से, जैसे बायोटेक्नोलॉजी है, एमटेक केमिकल, ठीक है, MTech C S, M tech I T, M tech nano technology, M tech remote sensing, और नेक्स्ट जो, जो दो बचे हैं वो हैं M tech V L S I design और लास्ट है P G D C A. Okay, तो ये सारे वहाँ पर कोर्सेज हैं, आप इनमें से देख सकती हैं। नीचे यहाँ पे लिखा है कि आपको फ़ोटो अपलोड करनी है। यस, यहाँ पर चूज़ फाइल, आप यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करें। नेक्स्ट है स्टूडेंट नेम, यहाँ पे आपको अपना नाम फिल करना है, फादर नेम यहाँ पर, मदर नेम यहाँ पर, और आप मैरिड हैं अनमैरिड हैं इस पर आप क्लिक करिए। अगर आप मैरिड हैं तो आप फादर के साथ साथ अपने हस्बैंड का नाम भी यहाँ पर ऐड करें। गार्जियन नेम आप कर सकती हैं if father is not guardian, अगर आपके फादर गार्जियन नहीं हैं आपके, तो आप किसी और को भी गार्जियन यहाँ पे बना सकती हैं। यहाँ पर आप फादर जो आपके पिताजी हैं आप उनका ऑक्यूपेशन बता सकती हैं, वो क्या काम करते हैं। ओके, यहाँ पर आप उनकी इनकम इसको छोड़ दीजिएगा, इस कॉलम में आप डॉट डॉट कर दें या फिर इसको छोड़ दीजिएगा, इसमें नहीं भरना है आपको कुछ भी। यहाँ पर आप अपनी date of birth, present address, आपको वो एड्रेस देना है जहाँ पर आप रह रही हैं, जो आपका घर हो या गांव हो या जो भी हो, वहाँ का आपको एड्रेस देना है। सिटी का नाम देना है जहाँ भी आप रहती हो, जिस शहर में या फिर आपके घर के आसपास या गांव के आसपास जो शहर लगता है उसका नाम देना है। अपना ज़िला बताना है, आपको अपने डिस्ट्रिक्ट के बारे में बताना है। आगे बढ़ते हैं, वही कॉमन आपको अपनी स्टेट बतानी है। किसी भी स्टेट की लड़की एडमिशन ले सकती है। कंट्री आप बाहर से भी हैं यदि तो तभी भी आप ले सकती हैं। यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे कितनी कंट्री हैं। ये देखिए यहाँ पे सारी हैं कंट्री ही हैं ए से जेड तक। यस, ओके, नेक्स्ट आपको अपना पिन कोड देना है, टेलीफोन नंबर आप दीजिएगा और एक अनदर नंबर भी दे दीजिएगा। अपना मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे देना है, ईमेल एड्रेस दे दीजिएगा, आपकी मदर टंग, आपकी भाषा क्या है, हिंदी है, इंग्लिश है, या फिर जो भी भाषा, जिस भाषा से आप हैं आप दे सकते हैं। यहाँ पे आपकी कैटेगरी क्या है, आपको कैटेगरी बतानी है, अपना धर्म बताना है, अपनी कास्ट बतानी है आपको। ओके, नेक्स्ट आता है एकेडमिक रिकॉर्ड। आपके यहाँ पे नंबर, आपकी परसेंटेज, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपसे पूछी जाएंगी। जैसे ओके, सबसे पहले यहाँ पे लिखा है please enter your qualifying examination detail. आपको यहाँ पे रोल नंबर देना है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे आपको देना है सेकेंडरी हाई स्कूल। आपको यहाँ पे टेंथ क्लास के यूनिवर्सिटी के आपके किस बोर्ड से किया है, सीबीएसई बोर्ड है, यूपी बोर्ड है या फिर अनदर बोर्ड, जो भी है आपको यहाँ पे देना है। अगर आपको सारी चीज़ें आपको यहाँ पे फिल करनी है। इसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे आपको ईयर बताना है, इस जगह पे साल, किस साल में आपने टेंथ क्लास पास की है वो बतानी है। यहाँ पर आपको बोर्ड बताना है या फिर यूनिवर्सिटी नेम बताना है। आपको यहाँ पे टोटल नंबर बताने हैं, यहाँ पर आपको कितने नंबर मिले वो बताना है। और यहाँ पर आपको एग्रीगेट टोटल परसेंटेज मतलब जोड़ करके आपका कितना निकला वो बताना है। सीनियर पे आते हैं, सीनियर सेकेंडरी जो है मतलब ट्वेल्थ क्लास की बात मैं करूँ, यहाँ पे आपको ट्वेल्थ क्लास का बोर्ड बताना है, ईयर, पासिंग ऑफ ईयर बताना है, वही पूरा मार्क्स कितना था जिसको टोटल मार्क्स बोलते हैं, कितने में से कितने आए वो आपको यहाँ पे जितने आपको मिले मतलब ऑब्टेन्ड मार्क्स, मार्क्स आपको बताने हैं यहाँ पे, फिर उसकी आपको परसेंटेज बतानी है। नीचे की बात करूँ मैं तो यहाँ पर आ गया है, यदि आप ग्रेजुएट हो चुके हैं तो आपको ग्रेजुएशन की यहाँ पे डिग्री बताना है। डिग्री आप यहाँ पे देख सकते हैं, कोड है, यहाँ पे आपको कोड के हिसाब से बतानी है। ओके, यहाँ पे आप छांट सकते हैं। ओके, बीएससी किया है, बीकॉम किया है, बीएफए किया है, जो कुछ भी किया हो आपने यहाँ पे आप फिल कर सकते हैं। और हर साल की आप यहाँ पे डिटेल दे दें, जैसे तीन साल की है, ओके, वगैरह वगैरह जो भी है।
नेक्स्ट बात मैं करूँ तो यहाँ पे मास्टर डिग्री है। यदि आपने मास्टर्स के बाद एडमिशन ले रहे हैं तो आपको ये भी फिल करना है, ये भी फिल करना। जैसे कुछ लोग जो है ना पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो मैं उनकी बात कर रही हूँ, तो वो यहाँ पे मास्टर्स के बारे में भी फिल कर दें, ओके। और फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर यहाँ पर मतलब जितने ईयर आपका ग्रेजुएशन था आपके पास, आपको उसकी डिटेल यहाँ पे देनी है पहले वाले में। दूसरे में यहाँ पर आपको एमएससी कितने साल का था आपका, पोस्ट ग्रेजुएशन कितने ईयर का था, उसके बारे में यहाँ पे आपको अपनी डिटेल देनी है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे बात करूँ कि name of university, B Ed, B T, L T, B S T C के बारे में यदि आपने आप कर चुके हैं तो आप यहाँ पे भर सकते हो। अगर आपने कोई अनदर डिप्लोमा कर रखा है तो उसके बारे में आप यहाँ पे बता सकते हैं। कुछ गर्ल्स हैं जो जिनका गेट क्वालिफाइड होता है तो वो अपना यहाँ पे गेट का स्कोर बता सकती हैं, ओके। जो एडमिशन लेना चाहें पीएचडी में या जिस भी उसमें आप लेना चाहती हैं ले सकती हैं। आगे बढ़ती हूँ तो एंट्री फॉर क्रेडिट पॉइंट्स हैं जिनके आप आंसर दे सकते हैं अगर ये आपसे रिलेटेड हैं तो। जैसे कुछ क्वेश्चन है जैसे passing qualifying examination from Banasthali Vidyapith, क्या आपने कोई भी एग्ज़ाम या फिर आप वहाँ पे पढ़े हो वनस्थली विद्यापीठ से, इस तरीके से। Are you an ex student, क्या आप पुराने स्टूडेंट हैं वनस्थली के, या फिर आप हो सकता है ना कुछ बच्चे दोबारा एडमिशन लेते हैं, जैसे कुछ लोग ट्वेल्थ करके निकल जाते हैं तो उसके बाद में वो लोग पीजी करने दोबारा आ जाते हैं, ग्रेजुएशन कहीं बाहर से करते हैं, तो इस तरीके से ये उनके लिए सवाल हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे जो क्वेश्चन है सिक्स वाला, have your guardian worked are working in the Vidyapith, क्या आपके पेरेंट्स या कह लीजिए आपके गार्जियंस जो हैं क्या वनस्थली में काम करते हैं, ऐसा कुछ भी है, ओके। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंटर यूनिक आइडेंटिफिकेशन पे आते हैं हम, तो आपको क्या करना है, आधार नंबर देना है अपना। सबसे पहले कॉलम में है आपका आधार नंबर, यहाँ पे आपको अपने आधार कार्ड का जो डिजिट होती हैं वो देनी है, बारह नंबर की जो डिजिट होती है। फिर उस आपको अपने फादर का देना है, आपको अपनी मदर का देना है, ओके। ये तीनों खाने आपको फिल करने हैं। नेक्स्ट, आंसर फॉलोइंग क्वेश्चंस, आपको क्या करना है यहाँ पे, how did you come to know about Banasthali, ये कुछ क्वेश्चंस हैं जिनके आपको आंसर देने हैं। नेक्स्ट है in which newspaper did you see the admission notice of Banasthali. Third है in which online web portal you see the admission notice banner of Banasthali, okay. तो ये इसके बाद में आपको सबमिट कर देना है। अगर आपको समझ में आता है तो आप इसको फिल कर सकते हैं। इसके बाद में यदि इसके आगे भी फॉर्म आता है तो आप इसको आगे भर सकते हो, ओके।
तो ये था हायर एजुकेशन के लिए एप्लीकेशन फॉर्म। इसको आप फिल करें, भेज दें, सबमिट कर दें। और इसकी जो एप्लीकेशन फॉर्म की जो फ़ीस है वो है एट हंड्रेड रुपीज़। ओके, और यहाँ पे देख लें, सबसे एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूँ, फ़ोटोज़ की बात मैं कर लेती हूँ। पासपोर्ट साइज़ जो आपके फ़ोटोज़ होंगे ना, बहुत सारे फ़ोटोज़ करा लीजिएगा, क्योंकि वही फ़ोटोज़ आपको वहाँ पर चाहिएंगे जब आपका एडमिशन होगा। एक जैसे फ़ोटोज़ ही आपके पास होने चाहिए। और इसमें आपको जो फ़ोटो लगानी है वो है अस्सी किलो बाइट्स की। ओके, अगर आपको ये फ़ोटो चेंज करना नहीं आता है जेपीजी फॉर्म में, तो आप किसी साइबर वाले से फॉर्म को फिल कराएं, वो खुद कर देगा। ओके, नेक्स्ट आप इससे नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा, वो स्कूल वाली गर्ल्स के लिए है। तो चलिए अब मैं आपसे लेती हूँ tata, bye bye, take care.